कभी सोचा है आपने, एपल अपने सारे प्रोडक्स, आईपैड, आईपोड, आईफोन, इन सब के आगे आई क्यो लगाता है, आखिर ये आई का मतलब क्या है, इसे जानने के लिए चलते हैं साल 1998 में, जब स्टीव जॉब्स की कमपनी एपल ने इन्वेंट किया न्यू क्यूटर तो बहुत अच्छा बन गया था, बट कंफ्यूजन ये था कि इसका नाम क्या रखा जाए, तो स्टीव जॉब्स ने एक मीटिंग बुलाई, जिसमें हर डिपार्टमेंट के डारेक्टर शामिल हुए, सब अपने-अपने अलग-अलग आईडिया दे रहे थे बेस्ट नाम होगा आई-मैक, एंड ये नाम सब को पसंद आया, तो आई का एक्च्छल मतलब है इंटरनेट, अब इंटरेस्टिंग बात ये है कि इतना सब होने के बाद भी स्टीव जॉब्स को ये नाम पसंद ही नहीं आ रहा था, बट सब के प्रेशर में आके उनने ये